हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं ट्राइगोनोमेट्रिक फंक्शन का एग्जांपल नंबर 20 देखते हैं क्या है। Find the solution of sine x equal to minus का रूट थ्री बाई टू। अब यहाँ पे प्रिंसिपल सॉल्यूशन नहीं पूछे हमसे, हमसे बस जनरल सॉल्यूशन पूछा है। यहाँ पे sine x equal to minus का रूट थ्री बाई टू का क्या सॉल्यूशन यहाँ पे पॉसिबल होगा, ठीक है। तो कैसे करेंगे देखते हैं। सबसे पहले चलो, हमें फंक्शन दे रखा है साइन एक्स और इसकी वैल्यू दे रखी है माइनस का रूट थ्री बाई टू। इसका एक्चुअल मीनिंग क्या है, हमने वो वैल्यूज निकालनी है एंगल्स की जिन पे हमें साइन एक्स माइनस का root three by two solution दे, ये मतलब है। तो इसको कैसे करेंगे हम, बिल्कुल सिंपल है, ध्यान से देखो। यहां पे sine x equal to minus का sine root three by two कितने पे होता है हमारा, पाई बाई थ्री पे, तो इसको क्या लिख देंगे, sine pi by three. Sine से हमारा sine cancel, x is equal to क्या आ गया, माइनस का pi by three. Means pi by three पे हमारे जो वैल्यू आएगी रूट थ्री बाई टू और नेगेटिव साइन साथ में ही है, ठीक है। उसके बाद हमें एक और सॉल्यूशन निकालना है। देखो यहाँ पे क्यों निकालने होते हैं दो सॉल्यूशन, यहाँ पे क्या होता है, आफ्टर स्कूल टू कॉलेज, पता है आपको पहले क्वाड्रेंट में हमारे सारे पॉजिटिव होते हैं, इसमें साइन और कोसिकेंट पॉजिटिव होगा, इसमें टेन और कोट और इसमें कोस और सिकेंट। हमें चाहिए साइन की नेगेटिव वैल्यू, और साइन नेगेटिव हमारा कौन से क्वाड्रेंट में होगा, थर्ड क्वाड्रेंट में होगा या नहीं होगा, थर्ड क्वाड्रेंट में। यहां पे और यहां पे तो पॉजिटिव है। इस क्वाड्रेंट में पहुंचने के लिए ये एंगल क्या होता है हमारा, पाई, पाई में कुछ ऐड करना पड़ेगा हमें, तभी तो थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंचेंगे। तो देखो यहां पे क्या बनेगा हमारा solution, sine x is equal to sine of pi में हमें कुछ ऐड करना है, पाई प्लस कौन सा एंगल ऐड होगा, ये पाई बाई थ्री। ये नेगेटिव साइन मत लेके चलना इसको, ये तो आपको बस इसकी वैल्यू शो करने के लिए आया था, हमें एंगल देखना था यहाँ पे कौन सा एंगल है, ये पाई बाई थ्री बन रहा है, तो pi plus pi by three. तो sine x is equal to क्या बन गया यहाँ पे, sine of three pi plus pi क्या हो गया हमारा, फोर पाई बाई थ्री आ गया एंगल। और हम जब सॉल्यूशन लिखते हैं अपना साइन की फॉर्म में, वो क्या होता है हमारा solution, x equal to n pi plus minus one की पावर एन इंटू वाई, ये होता है सॉल्यूशन। Y की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पे, फोर पाई बाई थ्री, मतलब इस एंगल को हम देखते चलेंगे, इन वैल्यूज पे हमारा जो सॉल्यूशन आएगा माइनस का रूट थ्री बाई टू आएगा। तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, x is equal to n pi plus minus one की पावर एन, वाई की जगह क्या आ जाएगा, फोर पाई बाई थ्री। इस एंगल पे हमारी जो वैल्यूज होंगी सारी की सारी वो minus root three by two आएंगी, और एन बिलोंग्स टू क्या होता है हमारा यहाँ पे, रियल नंबर, ठीक है। This is the answer. इस तरीके से निकालना है। कोई दिक्कत लगे, कोई प्रॉब्लम लगे तो स्क्रीनशॉट लेके मुझे व्हाट्सएप करें। कोई भी मन में डाउट आता है वो भी आप पूछ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपकी हेल्प करूंगा। जैसे ही टाइम मिलेगा मैं रिप्लाई जरूर कर दूंगा, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम हो मैं आपके लिए सपोर्ट के लिए रेडी हूं। आप भी चैनल का सपोर्ट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए जो आपको अच्छा लगता है चैनल के बारे में, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you students for watching NexaClasses.